नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियोज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की और रुक करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर दरबंगा एरपोर्ट का होगा विस्तार केंद्रियमंती हर्दिप पूरी ने कहा फ्लाइट्स की संख्या और बढ़ाई जाएगा कुरोना के वापसी पर अब बिहार में लॉकडाउन नहीं लेकिन एक अप्रेल से केंद्र की नहीं गाइडलाइन सिम बंगाल और असम में रिकॉर्ड वोटिंग पहले चरण में मद्दाताओं ने दीड खोल कर किया मतना कभी नीजी आइटियाए में बायोमेट्रिक अटेंडेंस से जुड़ेगा स्टुडेंट का आधार बिना क्लास किये परिक्षा देने की विभाग को मिली सिखाया एक सिसाथ तक स्कूरूटिनी के लिए करे आवेदन कमपार्टमेंटल परिक्षा 29 अपरेल से अरवंगा एयरपोर्ट पर बढ़ी भीड होली में दिल्ली और बैंगलूरू से आने वाले यात्रियों को देना पढ़ रहाया दोगुना के आया दोबारा कोरोना पोजिटिव होना संभाव पर घबराने की कोई जरूरत नहीं इस्तिति नहीं होगी गंभीर अब खबरे विस्तार से अपरेल से नए वित्यवर्ष की सुरुवात हो रही है इस दिन से प्याप से लेकर बैंकिंग टीडियास जैसे कई अहम नियम बदल जा नए वित्यवर्ष में इप्याप से मिलने वाले ब्याज पर टैक्स लगा दिया गया है अब तक इप्याप से मिलने वाले ब्याज पर टैक्स नहीं लगता था अब अगर आप एक साल में धाय लाग तक की रासी इप्याप में जमा करते हैं तभी ब्याज पर टैक्स नहीं म पर जो ब्याज मिलेगा उस पर सरकारी नियमों के मताबिक टैक्स लगेगा बिहार में पंचाय चुनाव की तैयारियां जोरों पर है मुख्या सरपंच, जीला पार्शत और वार्ड सदस्त समेथ कई पदों पर एक साथ चुनाव होने वाला है चुनाव से पहले मुख्या और वार्ड सदस्तों की परेशानी बढ़ गई है क्योंकि सरकार के फैसले से उनका चुनाव लड़ना मुश्किल हो सकता है दरसल बिहार में पंचाय चुनाव में निर्वाचित जन परते नीधियों को दोबारा चुनाव लड़ने की योगता की सर्थ पूरी करने में सिर्फ तीन दिन बाकी है मुख्या और वार्ड सदस्तों के लिए 31 मार्ज तक समय सीमा तै की गई है पंचायती राज विभाग ने साब काया की जिन पंचायतों के मुख्या या वार्ड सदस्तों द्वारा 31 मार्ज तक ग्राम पंचायतों को दी गई रासी का ओडिट रिपोर्ट 31 मार्ज तक नहीं सौपी जाएगी उनको अगले पंचायत चुनाव के लिए अयोग घोसित कर दिया जाएगा यानि कि वे चुनाव नहीं लड़पाएंगे उन्हें चुनाव में खड़ा होने का मौका नहीं दिया जाएगा गौरतलव हो कि इससे पहले नितीज सरकार ये भी कह चुकी है कि जीन वाडो में और पंचायतों में नल जल योजना और पक्की गली नाली का काम पुरा नहीं किया गया हो वहां के मुख्या भी अयोग करार हो जाएंगे वे भी चुनाव लड़ने से वन्चित रह जाएंगे पंचायतों को 14 वित अयोग के अनसंसा और पंचम राज वित अयोग के अनसंसा पर 5 वरसों तक रासी दी गई है केंद्रिय उड़यन मंत्री हर्दीप सिंग पूरी ने मिथिलां में विकास का नायाब तस्वीरों में से एक धरवंगा एयरपोर्ट की जमकत तारिफ किया है ने काया कि दरवंगा एयरपोर्ट मिथिलांचल के हमारे भाई बहनों के लिए वर्दान साबित हुआ है इससे सहर्शा सितामडी मोतिहारी समेत 17 जीलों के लोगों को लाब पहुच रहा है दरवंगा एयरपोर्ट पर प्लाइट्स की संख्या बढ़ाई जाएगी केंद्रिय उड्डेयन मंत्री हरदीप सिंग पूरी ने कहा कि एयरपोर्ट डेवलेप्मेंट के लिए भूमी राज सरकार द्वारा प्रदान की जानी है दरवंगा हवाई अड्डे में पहले से विमान को पार्क करने के लिए कोई जगा नहीं थी आखिरकार सुईधाय बढ़ रही है और एक बड़ा टर्मिनल बनाकर और अधिक भूमी प्राप्त करके हम समझाओ का हल करेंगे बिहार के दरवंगा हवाई अड्डे को उडान पहल के तहत विकसित किया गया है उडान भारत सरकार का एक छेत्रिया हवाई अड्डा विकास और छेत्रिया कनेक्टिविटी योजना है जिसे अप्रेल 2017 में सुरू किया गया था केंद्रिया उड्डेयन मंत्राले भी इस एयरपोर्ट को लेकर गंभी नजर आ रहा है यात्रियों के सुईधाओं से जुड़ी कई अवस्थाओं और परिसानियों के वावजूद दर्भंगा हवाई अड्डे से देश के विफिन सहरों के लिए उडान भरने वाली यात्रियों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है यहाँ हम ही नहीं कह रहा हैं बलकि केंद्रिया उड्डियान मंत्री हरदीप सिंग पूर्ड ने खुद बताया है केंद्रिया मंत्री ने दर्भंगा एयरपोर्ट के बरती साग को लेकर सोशल मीडिया पर एक वीडियो सेयर किया है जिसमें उन्होंने इस हवाई अड़े से बिहार के 17 जीलों के लोगों को लाब मिलने की बात कही है देश में कोरोना की वापसी को देखते वे सतरकता जारी है राज में लगातार कोरोना के मरीजों की संक्या बढ़ी है लेकिन हालात अभी भी नियंतरन में है एक अप्रेल से बिहार में केंद्रि की नई लागू की जाएगी ग्रिहा विभाग की तरफ से जारी आदेश के मुताबिक कोरोना संक्रमन को रोकने के लिए सहरी और ग्रामिन दोनों तरफ के इलाकों में पावंदी संभाव है लेकिन अब पूरे राज में लोगडाउन नहीं लगेगा केंद्र सरकार के आदेश के पाएंगी सुक्रवार को केंद्र सरकार की तरफ से सभी राजजों और केंद्र सासित प्रदेशों के लिए जो गाइडलाइन जारी किया गया है उसके मुताबिक कंटेन्मेंट जोन के अंदर हाउस टो हाउस सर्विलांज आटीपी सार टेस्ट के आकड़े बढ़ाने के सा साथ नए के सामने आने के बाद संबंदित व्यक्ति को तुरंत आइसोलेट करने का या क्वारेंटिन करने को कहा गया है जिन इलाकों में कोरोना के अधिक मामले आएंगे वहां असरदार तरीके से कंटेन्मेंट जोन बनाना होगा केंद्र की यहां नई गाइडलाइन एक अप्रेल से लागू होगी बिहार में कोरोना की इस्तिती को लेकर स्वास विभाग के प्रधान सचीफ प्रत्य अम्रित के मताबिक दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों में संक्रमन पया जा रहा है बाहर से आने वाले लोगों को टेस्टिंग की जा रही है और एक अप पस्चिम मंगाल में 80 फीजदी और असम में 72.30 फीजदी वोटिंग हुई है। पस्चिम मंगाल के लिए साम 4 बजे तक के वोटिंग के जो आगड़े जारी किये वह 89.27 फीजदी तक माना जा रहा है कि वोटिंग के अंतिम आकड़ा 80 फीजदी के उपर जाएगा। पहले चरण की वोटिंग के ठीक पहले प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने बंगलादेश दोरे से ही ट्वीट करते हुए मद्दाताओं से मदाधिकार का प्रयोग करने के अपील की थी। स्त्रम संगसाधन विभाग ने नीजी आईटियाई में पढ़ाई करने वाले सभी चात्र चात्राओं के बायोमेट्रिक अटेंडेंस को आधार से जोडने का निर्देश दिया है जिसके बाद राज के नीजी आईटियाई के चात्र बिना क्लास किये परिक्षा में नहीं बैट पाएंगे विभाग के मुताबिक नीजी आईटियाई में दूसरे राज्यों से चात्र चात्राओं का नामांकन लिया जा रहा है लेकिन वहां क्लास नहीं कर रहा है इसका कारण 80% बायोमेट्रिक अटेंडेंस का अनिवार्ज कर दिया गया है ताकि बिना क्लास किये कोई भी चात्र परिक्षा में नहीं बैठे जून में विभागिया समिक्षा होगी जिसमें यहां देख्या जाएगा कि किस आईटियाई में कितने चात्र हैं कितनों ने नियमित क्लास किया है और उनका अटेंडेंस बायोमेट्रिक सिस्टम में मिलान होगा उसके बाद उस चात्र को परिक्षा टिकट दिया जाएगा बिहार में पंचाया चुनाव में निर्वाचित जनपरतिनीदियों को दोबारा चुनाव लड़ने की योगता की सर्थ पूरी करने में महज तीन दिन सेस बच गया है ग्राम पंचायतों के मुख्या और वाड सदस्यों के लिए 31 मार्च के समय सीमा महतुपूर्ण है पंचायती राज विभाग ने साप कहा है कि जिन पंचायतों के मुख्या या वाड सदस्यों द्वारा 31 मार्च तक ग्राम पंचायतों को दी गई रासी के आडिट रिपोर्ट 31 मार्च तक नहीं सौपेंगे उनको अगले पंचायत वहाँ के जन प्रतिनीदियों को जुनाओ के लिए अयोग घोसित कर दिया जाएगा मुख्यमत्री साथ निश्चे योजना के तहत ग्राम पंचायतों को ग्रामिन पक्की गली नाली योजना और हर घल नल का जल उपलब परानी के रासी दी गई है पंचायतों को 14 वी वित आयोग के अनुसंगसा और पंचम राज वित आयोग के अनुसंगसा पर पांच वर्सों तक रासी दी गई है प्रती विषय सत्तर रुप्ये इसके लिए स्टूडेंट को देने होंगे जितने भी विषय में चात्र चाहे स्कूटनी के लिए आवेदन की जाज की जाएगी अगर किसी चात्र के रिजल्ट में संक्सोधन होता है तो संक्सोधित रिजल्ट जारी किया जाएगा चात्रों को बिहार बोड की वेबसाइट पर जाकर ऑल्लाइन आवेदन करना होगा विहार विद्दाले परिक्षा समीती ने इंटरमेडियेट कमपार्टमेंटल सविसेश परिक्षा की तीथी जारी कर दिया है कमपार्टमेंटल सविसेश परिक्षा का आयोजन 29 अप्रेल से सुरू होगा परिक्षा 10 मई तक आयोजित की जाएगी हवाई जहाद से होली पर घर आने वाले यात्रियों की संख्या अधीक हो गई है लिहाजा स्पाइस जेट एरलाइन्स ने किराया में बढ़ोतरी कर दी है जानकारी के अनुसार इस समय दिल्ली मुंबई बैंगलूरू वा अहमदाबाद से आने वाले फ्लाइट फूल रहती है इसको मद्दे नजर किराया भी बढ़ा दिया गया है इन महानगरों से आने का एयर टिकट करीब 9000 हो गया है दिल्ली वा बैंगलूरू से दर्भंगा का किराया 9000 के पार कर गया है वहीं मुंबई से आने वाले यात्रियों के लिए 8000 में टिकट खरीदना पढ़ रहा है जबकि सामाइन दिनों में इन रिटों से दर्भंगा आने के लिए यात्रियों को 4-5000 रुपया किराया लगता था वीदी थो दिल्ली वा मुंबई के लिए 2-2 फ्लाइट है अहमदाबाद वा बैंगलूरू के लिए 1-1 उडान सिवा है यात्रियों के संक्या बढ़ने के मद्दे नजर टर्मिनल की जगह कम पढ़ रहा है फ्लाइट आने जाने के समय यात्रियों को विनियादी सुविधाओं के अभाव में काफी परेसानी होती है खासकर फ्लाइट विलम होने पर समय सा और बढ़ जाती है इस इस्तितिवें लोगों को कई घंटे तक टर्मिनल पर खड़ा होकर समय बिताना पड़ता है तरभंगा टर्मिनल के बाहर भी यात्रियों को इंतिजार करते देखा जा सकता है एरपोर्ट पर सुविधाओं का अभाव है कुरोणा की वैक्सिन दो डोज लगवाने के बाद संग्रमन की पूष्टी होने पर विसेसग्यों का कहना है कि ऐसा संभव है लेकिन इससे बिलकुल घबराने की जरूरत नहीं है कमजोर इम्मुनिटी वाले लोगों में इस तरह के केस अधिक देखने को मिल रहा है वैक्सिन बनाने वाले विसेसग्यों ने भी करीब 82 प्रतिसत तक वैक्सिन के असरदान होने की बात कही है यदि कोई संक्रमित हो भी गया तो गंबिर होने की असंका बेहत कम होती है ऐसे में कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए अपनी रोजबनरा का काम करना है राजबर में सुक्रवार को 1,9,000 लोगों को कोरोना की वैक्सिन दिया गया है तो आज के सुर्कियों में बस इतना ही बिहार से जोई खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और इस्तिदारों में सेर जरूर करें धन्यवाद